आगामी जीप रेनेगेट SUV की तस्वीरों का पहला सेट तूरिन मोटो शो में रिलिस किया गया है तस्वीरों से ऐसा लगता है कि रेनेगेट को केवल सटल परिवर्तन प्राप्त हुए है बाहरी परिवर्तनों में रिडिजाइन किये गये फ्रेंट बंपर, अडिशनल फॉग लैंप, LED हेडलाइट्स, डेटाइम रनिंग लाइट्स, रिडिजाइन टेल लाइट्स शामिल है अंदर की कोई तस्वीर जारी नहीं की गई थी, लेकिन स्पाई शॉर्ट से ये हम कह सकते है कि इसमें कोई भी बड़ा बदलाव नहीं किया गया है सीटों के लिए नया फाब्रिक और एक लारजर इन्फोटेन्मेंट सिस्टम शामिल है यूरोपिया बाजार के लिए रेनेगेट फेसलिफ्ट एक नए 1.0 लीटर तीन सिलेंडर इंजिन के साथ आने की संभावना है जो 120 HP के लिए अच्छा है एक नए 1.3 लीटर तर्बो पेट्रोल मोटर भी होगी जो 150 HP और 180 HP विकलपों में आएगी भाविश्य में भारत के लिए अपडेटेड रेनेगेट 140 HP 2.0 लीटर डीजिल और 1.4 लीटर तर्बो पेट्रोल इंजिन और आल विल ड्राइब विकलप के साथ बनाई जाएगी अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर करें और टो अड़ा चानल को सब्सक्राइब करें अगर आपको कोई सवाल ये सुझाव है तो कमेंट करके हमें बताएं